hey hello friends welcome back to my channel आशा करता हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे आज का वीडियो है on shatavari और as usual मैं कुछ brands आपके साथ share करने वाला हूँ few of the best brands of shatavari जो इंडियन मार्केट में available है जो मैं research की है वो share करूँगा आपके साथ में और of course after the research जो मेरे हिसाब से दो brands है जो आप लोग select कर सकते और of shatavari वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा उसे के साथ मैं of course benefits भी share करूँगा of shatavari quickly cover करूँगा benefits क्योंकि benefits के उपर बहुत सारे information और अविलेबल है on internet पर जो information अविलेबल नहीं है वो उसके उपर मैं ज्यादा time spend करूँगा और वो है कुंसे best brands है और वो क्यों है plus हमें कितना shatavari consume करना चाहिए और मैं आपको शेयर करूँगा कि क्या है difference between shatavari powder and shatavari extract yes क्योंकि market में आपने देखा होगा कि powder form में भी available shatavari और capsule form में भी available shatavari right तो आपको यह जानना important है कि क्या difference है ताकि आप एक informed or right decision लो तो इस video में यह सारे information में cover करने वाला हूँ and before I actually start my video दोस्तों आप लोग आप सब लोग को बता है कि जो मेरी research होती है मैं of course companies को question पूछता हूँ और उन questions के answers जो वो लोग reply करते हैं उसके basis पे में review करता हूँ वो सारी brands और मैं आपके साथ वो सारी information शेयर भी करता हूँ और description box में भी वो सारी information में mention करता हूँ अगर कुछ links होगा रहा है तो वो description box में शेयर करता हूँ तो ज़रू description box ज़रू check करना और अगर वीडियो पूरा देखने के अबाद में अगर आपको अच्छा लगता है वीडियो तो definitely do remember to subscribe to my channel like भी करना शेयर भी करना अपने दोस्तों के साथ में ताकि उनको भी benefit मिले and most importantly अगर कुछ questions है आपके पास में ठीक है क्योंकि पूरा पूरा जो वीडियो है उसमें शायद मैं सारी information cover ना कर पाओ तो आपके पास definitely कुछ questions होंगे मेरे लिए तो वो question जो है वो आप मुझे comment करके पूछ सकते हो मैं हर एक question का दोस्तो definitely reply करने का try करता हूँ चलिए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो जो जो शतावरी है वो एक beautiful plant है उसके roots से उस plant के roots से actually में उन्हों शतावरी powder और शतावरी capsules बनाए जाती है और यह एक adaptogenic herb है यानि इसके health benefits है just like अशोगंदा के और plus इस जो शतावरी जो है वो females के लिए तो definitely beneficial है बहुत सारे benefits है लेकिन उसे के साथ में males को भी benefit मिलेगा इ से इंटरेनेट पर benefits आपको बिल जाएंगे इसके लेकिन फिर भी में quickly cover कर देता हूँ इसके benefits ना women's के लिए definitely it helps in management of premenstrual syndroms और यह होता क्यों है क्योंकि hormonal changes जो होते है उसके वेसे होता है और of course हमारे diet जो है वो अच्छा diet नहीं होने के कारण you know hormonal balance जो है वो बिगर जात है जिसके वेसे women's के लिए काफी beneficial है and of course after pregnancy right delivery होती है उसके बाद में women's के उपर mentally stress भी होता है और body जो है वो काफी stress में रहती है उसके बाद में breastfeeding की करना है तो उस case में सतावरी जो है वह of course you know breast milk है उसको increase करने में help करता है पर उसे के साथ ही साथ जो mental and physical health women की उसको improve करने मे help करता है mental stability चाहिए उस वक्त वो आपको शतावरी देता है अगर में में मेंस की बार करें तो definitely मेंस के लिए भी helpful है यह जो शतावरी है वो actually आपको help करेगा to increase your testosterone levels ठीक है just like how ashwagandha helps तो actually आप ashwagandha के साथ में शतावरी का भी इस्तमाल कर सकते हो मसल बिल्डिंग वगरा में आपको help मिलेगी इससे immunity को boost करने के साथ ही साथ ये एक rejuvenating herb है दोस्तों प्लस सबसे जो बड़ी चीज है वो है इसके antioxidant properties saponine जो active compound पाया जाता है शतावरी में जिसके maximum benefits ठीक है व you know free radicals हमारे body में बनते हैं जो damage करते हैं हमारे cells को and of course हमारे skin वगरा भी impact होती है तो यह antioxidants जो है वो हमारे skin को भी अच्छा रखेगा wrinkle free रखेगा of course immunity जो boost होगी हमारी वो इसी antioxidants के वज़े से ही होगी साथावरी also helps in preventing collagen breakdown collagen के उपर मैंने दोस्तों वीडियो बनाई हुई है आ वो जो wrinkles वगर आता है वो नहीं आने चाहिए तो आपको collagen चाहिए पूरी information मैंने वस वीडियो में दी है वस वीडियो का link description box में add कर दूंगा आप check out कर सकते हो और देखो दुस्तो आयरुदी खाब है तो आयरुदा में यह यह शतावरी है इस यूस्ट अनो फो बैलेंस बै बेखाएी डिफरेंज बित्विःण चाहिए शतावरी पावडर झार इंशतावरी एकस्ट लुसbirdारी ऑप्ट्रूरिदीा चाहिए और चैमिन एंग्सटावरी की उसमें इकस्ट्रेक्ट का ईिसन महला रहाए और फारे yum स्टे जो हरूट है इस फिक है उसमें से आ थे ठीक है न और Instrat K TJ एनिम अपार्य की उसमें एक्स्ट्रेक्ट का स्तमान होता है अइस अनुन उसमें से एक्स्ट्रैक्ट करते हैं ऊंली द में इरडिएन या में एक्ट्व कंपॉंड which is saponine जिसे मैंने का हां ठीक है और उसको फिर उसको लेके वो एक्स्ट्रेक्ट करके extraction techniques वगरा होते है ठीक है वो मेन active compound को extract करते हैं वो एक्स्ट्रेक्ट करके वो लोग capsule बनाते हैं तो अगर आप कोई भी capsule select करो तो उसके अंदर अफकोस दोसीज होगी वो 500 ग्राम एक capsule आपको देगा लेकिन उसके उपर लिखा होगा कि इस स्टेंडर आइस टू 20 परसन या 30 परसन या 40 परसन सेपोनीन विच इस तब मोस्ट एक्टिव compound एंड शतावरी और शतावरी पाउडर जो होती है न दोस्तों वो बनती है संद्राइट शतावरी शतावरी रूट से जिसके अंदर होते हैं सारे अक्टिव और इनक्टिव और शतावरी रूट में पाए जाते हैं तो एक्स्ट्रेक्ट में आपको नो मिलेगा एक ही में एक्टिव पाउडर में आपको मिले गई सारे न्यूट्रियंस एक्टिव और इनक्टिव कंपाउड जो भी वह रूट के अंदर शतावरी रूट के अंदर है ना आफकोर्स जब हम ब्राइंस की बात करेंगे हमें सिलेट करना है ऐसा ब्रैंड अगर पाउडर की में बात करो जुसके अंदर रूट का एक्स्ट्राक्ट रूट का रूट से पाउडर रूट की पाउडर हो रादर दैन होल प्लांट पाउडर हमें होल प्लांट पाउडर नहीं चाहिए हमें रूट से बनी हुई पाउडर चाहिए इसका जो टेस्ट है वो बिट बिटर होगा और सुईट भी ह होगा I think it should be manageable ठीक है तो चलिए सबसे पहला ब्राइंट जो मैं आपके शेर को रूँगा वो है जस्ट जाइविक 100 परसन और गनिक शतावरी पाउडर ना इस कंपनी को जो भी क्वेशन पूछे मैंने दोस्तो हर एक क्वेशन के रिप्लाइस मुझे कंपनी ने किये बहुत ही क्वेशन मैंने पूछे मैं quickly go through करता हूँ और देखते हैं उसके reply क्या किये इन्होंने तो जो सबसे पहले question इनको मैंने पूछा था वो था कि यह plant powder है या just root powder है या extract form में है तो इस question के पर उनका जो reply था वो था कि यह सिर्फ शतावरी root का powder है whole plant powder नहीं है और हमें शतावरी root powder ही चाहिए अगर आप product के पीछे देखोगे ना दोस्तों तो कहीं पर actual mention नहीं किया हुआ है कि it is root powder इसलिए कुछ confusion हो जाता है लेकिन company ने clear किया हुआ है and I trust this brand दोस्तों कि इस brand के मैंने अश्रवगंदा और भरमी जैसे powder भी try किया हुए है तो definitely company ने मुझे reply किया हुआ है कि यह root powder है तो definitely I trust कि यह root powder ही है second question जो था वो मैंने of course मुझे मालूम था इसका answer but still I ask them कि क्या है difference between shatavari powder and extract तो इनको इनका जो reply था जो मैंने परे आपको explain किया हुआ है वो ही था the third question था वो मैंने उनको पुछा वो था कि वो लोग कोई lab report share कर सकते है क्या for quality strength and purity of shatavari powder तो of course जैसे मैंने का दोस्तों इनोंने actually lab report share किया हुआ है जो आप अभी आप screen पर देख सकते हो इस lab report का link जो है मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चाहिए दे दूंगा अगर आपको चाहिए तो आप check out कर सकते हो very important चीज है दोस्तों कि company lab report share करी अपने customer के साथ मुझे चाहिए and all that stuff they were very open to share their lab report that shows कि you know they want transparency और जितनी company you know transparency maintain करे विद दे कस्टमर एक trust build होता है next question था कि कोई additives filler preservatives वगरा है इसके अन्द तो इनका reply था कि कुछ भी नहीं है इसके अन्द नो additives fillers वगरा कुछ भी नहीं है ingredient list में है सिफ और अर्गनिक शतावरी root powder और फिर यह दो और मेरे लिए ना यह काफे important है कि अगर कुछ भी आप consume करो अगर वो organic मिल सकता है तो उसको organic certified जो brand है उसी को choose करो तर इसके इसमें जस जाए विक इस organic certified USDA certified और उनों मुझे actually उनका USDA certified certification जो है वो भी शेर किया हुआ है description box में में link दे दूंगा आप check out कर सकते हो और description box में यह भी बताओंगा कि यह certificate जो है वो क्या बताता है कि क्या इनके प्रोडक्स ने क्या क्या है या कैसे प्रोडूस हुआ है यह product ठीक है तो सारी जो डीटेल है वो description box में मैंने mention की है check out जरूर करना इसको जो experience 24 months की यानि आप प्रोडूक्स करने के बाद में उसको 24 months तक रख सकते हो ऐसे ही वो fresh रहेगा लेकिन आप जब भी open करो open करने के 3 months के अंदर आप इसा consume करो यह product के ओपर की दर mention नहीं की हुआ है पड़े मैं personally आपको बता रहा हूँ एक बार open करने के बाद में better है कि आप इसको 3 months के अंदर finish करो ना पर मैंने को पूछा था कि इसके अंदर को है और यह ब्राइंड है जाए वह एक्टुली यह उनों यूस और यूरोपेर मार्केट में भी सेल करते हैं अपने प्रोडॉक्स देफरेंटली कॉलिटी वाइस कॉलिटी स्टेंजर जो है उनको मेंटेन करके रखनी पड़ती है नम प्रोड़क्ट के back side पर mention किया हुआ है कि आपको कितना लेना है इसको जो serving size हो वह half teaspoon अपको consume करना है विट warm water once or twice daily यह water या फिर warm milk के सथभी consume कर सकते हो फिर इसके ट्रांस्वर करना है एटाइट कंटेनर में ताकि इसके जो फ्रेशनर से वो बनी रहे है सेकंड ब्रैंड जो था वो था पतंजली ना पतंजली के मैंने वैसे को प्रोडक्स अपने चैनल पर रिव्यू नहीं किये है लेकिन आगे जाके मैं जरूर करूंगा लेकिन इनका जो पूचे थे उनका आंसर जो था वो थीक से सारे क्वेशन के आंसर उन्हें नहीं किये लेकिन जो भी उन्होंने आंसर किये वो मैं आपको बताता हूँ अभी स्क्रीन पर आप देख सकते हो उन्होंने बोला कि पतंजली जो शतावर श्चूर्न है इस अपूरूट दोस्तों लेकिन उन्होंने शेयर नहीं कि उन्होंने बोला मुझे की कंपणी के साथ पर जाओ उदर आपको दीख जाएगी तो कंपनी के साइट पर गया उदर एक्चूली मुझे इन्ग्रीडियंस लिस्ट में शतावरी दीखा लिकूं उसके साथ में एक्सीपीयंट भी दिखा मैं जो एक्षुली कुछ भी हो सकता है कलरिंग एजन प्रिजर्वेटिव फिलर एडिटिव कुछ भी हो सकता है तो इन्होंने डिस्क्लोज नहीं किया हुआ है मैंने कंपनी को वापस रिप्लाइब किया है बाट काफी दिन होगे कुछ रिप्लाइब आया नहीं और इन्हों सर्टिफाइब और अर्गनिक लेबल यूस्ड एका नहीं दिखा देफरेंटली आइव नोट रेकमेंड दिस प्रोड़क्ट बिकोज अ फॉल दिस पॉइंस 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 थीक से आया नहीं और अफकोर्स दूना इस इस नोट और गैनिक का शतावरी पावडर विच इस अगें 100 परसंट और गेनिक शतावरी पावडर केरमल ऑर्गनिक्स की जो पावडर है वो भी रूट पावडर ही है ना कि होल प्लान पावडर विज इस गूड विज इस वाट वी वांट इन्होंने भी मुझे लैब रिपोर्ट शैर किया तो लैब रिपोर्ट का लिंक में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नीचे दे दूंगा जरूर चेक आउट करने इसके अंदर भी कोई additives, fillers, preservatives वगरा नहीं है आप इसके प्रोड़क के बैक साइड के बद देख सकते हो इंग्रिडियन लिस्ट में सिफ शतावरी रूट में और केरेमल और और चेर्ट के अवा है और केरेमल और दोस्तों में इसाथ और गनिक सर्टिफिकेट शेर किया हूआ है जो USDA का है तो डेफिनेटली आइव देनो था इनो था इस ब्राइंड का करेमल और अशोगंदा कंजूम कर चुका हूँ भूमी पाउडर भी प्राइड लिखा हुआ है हाफ टी स्पून आपको लेना है और मिक्स करना है विद वार्म वाटर या वार्म मिल्क और इसकी जो एक्सपरी है वो है 24 मंस की और जैसे मैंने कहा एक बार उपन करने के बाद में थ्री मंस के अंदर इसको फिनिश कीजिए थ्री मंस तक अच्छे से फ्रे ना इस ब्राइंड में भी मुझे अब मेरे क्वेशन के उपर रिपलाई किया इनकी जो पाडर है वो भी बनी हुई है रूट से इनसे भी मैंने लैब रिपोर्ट मांगे थी फॉर क्वालिटी एं स्ट्रेंट और पूर्टी अब दे प्रोड़क्त लेकिन इन्होंने लैब रिपोर्ट शेयर नहीं की है मैं फॉलोप कर रहा हूं अगर रिपोट शॉय करते हैं तो जरूफ शेयर करेंगे लैब रिपोर्ट मैं लैब रिपोर्ट का लिंक दे दूगा शेयर करो दूगा जैसे ही वो लोग सेंड करते है I hope they do send their lab report फिर इसके अंदर भी कोई additives यर फि सब्सक्राइब है जैसे युएसडीए से जो जल्जावी को का था तो इनका राप्लाइब था कि इनका पुड़ो इनका जो सटावरी पाउडर है वो और गनिक है पर इस नॉट सटिफाइब नाव प्रॉब्लम यही है कि अगर और गनी के लोग बोलते हैं तो डेफिनेटली जैसे मैंने का है युट परिफर और गनिक शतावरी पाउडर जैसे जस जाए भी को करेमल हैं तो इस केस में हर्ब असेंशेट के प्रॉडोक में कंजम नहीं करूंगा क्योंकि इन्होंने कोई लैब पो शेयर नहीं की है और अफकोर्स और गनिक भी नहीं है बिकॉस अमने सटिफाइड नहीं है इवन तो दे क्लेम है ठीक है नेक्स ब्रैंड है हर्बर हिल्स और गनिक शतावरी पाउडर इसकी पी जो पाउडर है वो शतावरी रूट से बनी होई पाउडर है विच इस कंपनी से भी लैप रिपोर्ट मांगी ती इन्होंने रिप्लाइ किया येस अब तक शैर नहीं की हुई है मैं फॉलॉप कर रहा हूँ जैसे शैर करते हैं और इसके इंदर भी कोई additives, filler, preservatives नहीं है और प्रोड़क के ऊपर आप देख सकते हो USDA Organic मैंने इनसे भी certification मांगी हुई है लेकिन इन्होंने शैर नहीं की है अब तक जैसे शैर करते हैं मैं रपोर्ट यह ओप देख रएट क्विकली रोन नहीं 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 बोला है यह इस इंग अटेश्मेंट भूल के वो लोग आम स्टिल फॉल इप जैसे मिल जाता है मैं आपके ताश शैर को दूगा पर एक अच्छा ब्राइंड है मैंने इस ब्राइंड का वीड करास ठीक है आपके पास कुछ पर्सनल क्वेश्चन से अन पाउडर तो देफेनिले मुझे कमेंट सेक्शन में करके पूछ सकते हो नो टैबलेट की मैं बात करूं जैसे मैंने कहा कैप्सूल की मैं बात करूं तो कैप्सूल जो है वह एक्स्ट्रेक्ट से बनाए हुए जाता है तो इस वेरी इंपॉर्टन की वह प्रोडुक्ट जो है कैप्सूल है उसको प्रोड़क के ओपर मैंशन हो कि इस स्टेंडराइस तू लो टैन परसंट वरी परसंट सेपुनीन तो कैप्सूल के ब्रैंड के ओपर डेफिनिटली मैंशन होना चाहिए अगर नहीं है तो आग नहीं किया और उसके उपर कोई रिप्लाइबैक भी नहीं किया कि वो लोग शेर कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं इनने जस्ट बोला कि हिमालया शतावरी जो है इस टेस्टेट फोर पुरिटी स्ट्रेंद और मेंडिटरी कॉलिटी पैरेमिटर्स रेकमेंडेट बाइ सकते हैं लेकिन इन्होंने चैन नहीं किया मुझे फुल लिस्ट ऑफ इंग्रेडियंस इनका जो रिप्लाइ था वो था हिमालया शतावरी टेबलेट इस प्रोप्राइटरी प्रिपरेशन ऑफ हिमालया एड़ इस प्रेजर्वेटिव फ्री फॉर्मूला एंड कंटेंस रे से इंग्रेडियंस जो हमें नहीं चाहिए और अफ्कोर्स और इनिक भी नहीं है तो सेकेंड कैप्सूल था वो था हर्बल हिल्स शतावरी टेबलेट्स ना इसके अंदर देख सकते हो 500 mg की एक सर्विंग साइज है एक कैप्सूल है शतावरी पावडर है उसके अंदर 350 mg और कि जो स्टेट्मेंट था ऐसा कोई स्टेट्मेंट मुझे हिमालया के प्रोड़क्ट पे नहीं दिखा दोस्तों अगर कैप्सूल है टेबलेट वगरा है तो डेफरेनेटली यह नो इस शुट बी स्टेंडड़ाइस तो सम परसंटेज से पुनीं ठीक है और अधर इंग्रि करता है बाट तो आप उसके वह एक्टिव कंपॉंद ज्यादा लेने के लिए क्या आप आधर जो इंग्रेडियंट से शाहर हमफुल हो सकते हैं वह भी कंजूम करोगे आप तो आप डेफिनेटली प्रिफर पावडर ओवर कैप्सूल अगर मुझे कोई ऐसा कैप्सूल मिल इसके सप्लिमेंट फेक्स पर चेक कर सकते हो सर्विंग साइज है एक वेजिटेरियन कैप्सूल इसके अंदर है 60 कैप्सूल आपको मिलेंगे शतावरी एक्स्ट्राक्ट है 500 मिलिगाम एक कैप्सूल में और स्टेंडडाइस्ट तू सेपोनें ग्रेटर दन ट्रेइपसूल इस रियली वेरी गुड अधर इंग्रेडियन्स में आप देख सकते हो एच पीमची कैप्सूल है क्योंकि वेजिटेरियन है इसके वेरे से नो फिलर्स नो बाइंडर्स और कॉमन अलर्जिंस तो दोस्तों फॉर सम रिजन अगर आपको पावडर नहीं कंजूम करनी है तो क्योंकि इसके अधर इंग्रेडियन लिस्ट में कोई से चीज़े नहीं है जो हम फुल हो ना इसको पर सजेस्टेड यूज में लिका हुआ है कि आपको एक से दो कैप्सूल लेने हैं डेली बिफोर मील्स वीथ वाटर तो दोस्तों यह थे सारे ब्राइंड्स और डेफिनि करो लंच के बाद में या डिनर के बाद में आप कुन्सूम कर सकते हो अगर मैं पॉसिबल साइड़ ओर इसकी बात कुरत दोस्तों याद रखिये यह तो इसके साइड एफेक्स वीशे होते नहीं है ठीक है लेकिन किसी को अगर डाइजेशन के दिक्कत ए वीग डाजेशन ह तो उसको शतावरी नहीं करना जाए जाए कि शतावरी जड़ा होता है कि अगला रहा है ठीक है मेडिकेशन चल रही है किसी के तो इसको करना चाहिए लेकिन कैसे करना चाहिए उसकी भी काइंड आफ एक टेक्निक है रूल है कि आप इसको लगबक दो से तीन महिना कंजुम करो फिर ब्रेक लो फॉर वन और टू वीक्स उसके बाद में आप रिस्टार्ट कर सकते हो जिस त करते हैं लेकिन आपको एक हल्दी बैलेंस डाइट भी फॉल करना पड़ेगा टू रीपिस फुल बनेफिट और अट लिस्ट थर्टी मिनस टेइली एक्सराइस करें घर पे या जिम में जाके जिदर भी आपको अम्रव कंफरिबल हो तो तो अट इस वीडियो और वीडियो करता है